Hi everyone, it's Prince here. आज हम लोग tree का नेक्स्ट सवाल करेंगे जो कि है binary tree right side view. ये सवाल क्या है, सबसे पहले आप इस वीडियो को पॉज करो एंड सवाल को पढ़ो, जो लिंक दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। बहुत हेल्पफुल होगा आप लोगों के लिए। इस चैनल का ऐसे भी गोल्डन रूल कि सबसे पहले जब भी आप आते हैं तो सवाल को खुद से अटैम्प्ट कीजिए, पाँच मिनट, दस मिनट, पंद्रह मिनट, देन आपसे वीडियो को स्टार्ट कीजिए। तो चलो इस वीडियो स्टार्ट करते हैं। एंड आई होप आपने ये सवाल पढ़ा होगा, किया होगा अटैम्प्ट, राइट। देखो सवाल क्या कह रहा है कि right side view of a binary tree. देखो इसमें दो पैटर्न बनता है, ठीक, एक right view और एक left view. अब जो है लोग कंफ्यूज रहते हैं कि हमारा वाला कौन सा है, हमारा वाला मतलब कि हमें कौन सा आता है, कि हमें सवाल कैसे होगा। बहुत लोग देखो मैक्सिमम लोग ना मेमोराइज़ करते हैं tree को, ठीक, मैक्सिमम लोग tree को मेमोराइज़ करते हैं। जब मैं हैशिंग पढ़ाता था ना तो मैक्सिमम लोग हैशिंग के Algorithms को भी मेमोराइज़ करते थे, बट मैंने सिंप्लीफाइड कर दिया। मैंने कहा कि there is certain golden rules, आप उन रूल्स को फॉलो करो एंड उसको इम्प्लीमेंट करते रहो। Tree में भी सेम केस है। अभी तक मैंने आपको क्या पढ़ाया, आपको मैंने बस tree traversal पढ़ाया है, ठीक, that's it. यही tree traversal अपना सारा सवाल चल रहा है। tree traversal दो तरह का, एक होता है रिकर्सिव और एक होता है जो नॉर्मल हम लोग क्यू वाला यूज़ करके चल रहे हैं, ठीक, जिसको हम लोग level order traversal कहते हैं, राइट। अब देखो ये सवाल क्या कह रहा है कि हम लोग को right view पढ़ना है। दो व्यू है, एक ये वाला व्यू राइट साइड और एक ये वाला व्यू लेफ्ट साइड, ठीक। ये हो गया लेफ्ट, ये हो गया राइट, कोई दिक्कत नहीं। अब सुनो, अब जो है राइट साइड का हम लोग को पढ़ना है एंड what we want कि अगर हम लोग यहाँ पे एक बंदा खड़ा है, ठीक, और वो इस साइड देख रहा है, हम लोग फिजिक्स में याद है ऐसे बना देते हैं आँख जब हम लोग लाइट चैप्टर पढ़ते थे, तो वो बंदा इस साइड देख रहा है और उसको इधर से पढ़ना है, और ये level order driver level wise है, ये छुपे हुए हैं, एक दूसरे के पीछे छुपे हुए हैं, तो इसको क्या दिखेगा, पहला लेवल में वन दिखेगा, फिर थ्री दिखेगा, देन फोर दिखेगा, पक्का यही दिखेगा, और कि उससे ज़्यादा और कुछ दिखेगा नहीं दिखेगा इससे ज़्यादा। अगर मैं आपको इसी चीज़ को अच्छे से बनाऊँ, वन टू फोर, राइट। अब एक बंदा यहाँ खड़ा है, एक बंदा यहाँ खड़ा है, इधर से देख रहा है, तो इसको क्या क्या दिखेगा। अब देखो याद रखना ये एक लेवल होता है, राइट, ये लेवल होता है, ये लेवल है, और ये एकदम एक दूसरे के सीध में होता है। इट मीन्स कि एकदम लाइन बाय लाइन अलाइन होते हैं, कोई ऐसा नहीं कि ये हुलक के टू इधर से देख रहा होगा, ऐसा कुछ नहीं होगा, राइट। अब ये मैन इधर से देख रहा है, तो सबसे पहले इसको इधर से अगर देख रहा है तो क्या दिखेगा, वन दिखेगा, इधर से देख रहा है उसको क्या दिखेगा, थ्री दिखेगा, इधर से देख रहा है तो उसको क्या दिखेगा, फोर दिखेगा, राइट। तो इसके अकॉर्डिंग वन थ्री फोर। अगर ये बंदा इधर से देख रहा होता, राइट, इधर से देख रहा होता, इसकी आंखें इधर होती तो इसको वन दिखता, इधर से स्टार्ट किया तो टू दिखता। अब सब अगर यहाँ पे एकदम फील करो इस चीज़ को, सब एक सीधे में खड़े हैं, ठीक, कोई आगे पीछे से लाइन बाय लाइन वैसे हुलक के नहीं देख रहा। ये इसको यहाँ पे फाइव दिखेगा, तो इसको दिखेगा वन टू एंड फाइव, समझ रहे हो ये चीज़। इसको कहते हैं हम लोग left view और इसको कहेंगे right view.
दैट्स इट. तो इसको हम लोग करते कैसे हैं? बहुत सिंपल है यार, बहुत सिंपल। अभी तक हमने जो पढ़ा level order traversal, ठीक, मैंने जब ये पढ़ा रहे थे आपको तब मैंने ये चीज़ कहा था कि भाइयों ये चीज़ दुनिया में जितना काम आएगा उतना गर्लफ्रेंड भी या बॉयफ्रेंड भी काम नहीं आएगा, राइट? क्योंकि इससे tree traversal से सारे tree के सवाल होते हैं। मैंने, मैं बता रहा हूँ ना आपको, और मैं जैसे बता रहा हूँ ना वैसे I don't know कोई बता रहा है कि नहीं बता रहा है, बस मुझे ये मतलब है कि आप प्लीज़ रटो मत, आप मतलब कि समझो, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यही है। अब मैं बात करूँ one, let suppose six and four, ठीक। अपन जब इसका level order traversal करते थे तो अपन एक टेम्प्रेरी डेटा बनाते थे, ठीक, उस डेटा नाम के वेक्टर में अपन वैल्यू को स्टोर करते थे। यहाँ अगर वेक्टर बनाया या डेटा, तो यहाँ डेटा में क्या आएगा वन, यहाँ क्या आएगा टू थ्री, यहाँ क्या आएगा फाइव सिक्स फोर। अगर मैं कहूँ कि इसका लेफ्ट वाला व्यू ये है तो क्या आप इससे सहमत हैं? इट मीन्स कि हम लोग जो टेम्प्रेरी डेटा वाला जो वेक्टर बना रहे हैं ना, उस वेक्टर का लास्ट एलिमेंट पिकअप कर लो, दैट्स इट, हमारा काम हो जाएगा। इट मीन्स कि अपन क्या लिखते थे, पूरा कोड लिखते थे, यहाँ पे एक डेटा बनाते थे और डेटा में डेटा डॉट पुश करते थे, पुश बैक करते थे व्हाट, टेम्प्रेरी का वैल्यू। तो डेटा में सारा डिस्प्ले, हम लोग को सिर्फ मतलब है लास्ट वाले एलिमेंट से, इस डेटा में जो लास्ट एलिमेंट जा रहा है हमको बस उससे मतलब है, वो हमें कोई बता दे, ठीक। अब देखो कोड कितना सिंप्लीफाइड है। नाउ ये रहा कोड लेवल ऑर्डर का, राइट। अब लेवल ऑर्डर के कोड में हम लोग को क्या करना है, चेंजेस करना है। मैंने क्या कहा था अपन ने, देखो यहाँ फिर से देखो हमने क्या किया, कहाँ गया, हमने क्या किया कि जो टेम्प्रेरी डेटा बना रहे थे बेसिकली हमें उस डेटा का लास्ट एलिमेंट चाहिए, ठीक, दैट्स इट। तो हम उस डेटा का लास्ट एलिमेंट चाहिए तो एक बात बताओ, अल्टीमेटली हमें ये सारे एलिमेंट नहीं चाहिए, तो इट मीन्स कि जो रिटर्न टाइप आएगा वो क्या आएगा, वेक्टर इंट, समझ रहे हो ना। पहले लेवल से वन, दूसरे लेवल से थ्री, तीसरे लेवल से फोर, तो अल्टीमेटली ये वेक्टर रिटर्न कर रहा है। एक चीज़ तो तय हो गया। तो और हम लोग को ये पूरा का पूरा स्टोर करने का ज़रूरत भी नहीं है, हम लोग सिर्फ लास्ट वाला स्टोर करेंगे और उसको पुश कर देंगे। कैसे करेंगे ये देखो। तो एक चीज़ तो साफ हो गया कि भैया ये वेक्टर और वेक्टर रिटर्न टाइप नहीं होगा, ये होगा वेक्टर इंट, दैट्स इट। यहाँ पे इसको हटा के अपन इंट कर देते हैं। देखो मैं ऐसी कोड में चेंजेस कर रहा हूँ, ठीक, समझ लेना, कोई बड़ी बात नहीं है। अब मैं इसको कोड अगर कुछ सवाल यहाँ लिख दूँ, वन टू थ्री फाइव सेट सिक्स एंड फोर, ठीक। अब देखो, अब यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं, कोई दिक्कत नहीं। अब बात आता है यहाँ पे वेक्टर ऑफ डेटा। मैंने बोला कि मैं ये नहीं लिखूँगा, मैंने इसे काटा, मैंने लिखा कि सिर्फ डेटा, सॉरी इंट डेटा बराबर जीरो। मैंने एक डेटा नाम का वेरिएबल बना लिया, वेक्टर टाइप का नहीं, ये एक इंटीजर तरह का डेटा है, ठीक। मैंने डेटा डॉट पुश बैक ना करके मैंने बोला कि डेटा बराबर टेम्प्ररी का वैल्यू करते हैं, ये नहीं करते हैं। तो ये क्या हो रहा होगा, पहला बार में डेटा डिक्लेयर हुआ, हम लोग इस लेवल के लिए काम कर रहे हैं, तो पहला बार में डेटा बराबर आ गया वन, ठीक, बात ख़त्म। और फिर इस आंसर में, इस वाले आंसर में जो हमने वेक्टर बनाया उसमें डेटा पुश कर देंगे, तो पहला बार में डेटा तो चला गया, कोई दिक्कत नहीं। फिर इस केस में डेटा दोबारा इनिशलाइज हुआ जीरो से, तो पहला बार में डेटा अपडेट हुआ किससे, टू से, जब ये वाला लूप चलेगा, जब ये वाला चीज़ चलेगा, फिर से चला, फिर डेटा अपडेट हुआ थ्री से, जब डेटा थ्री से अपडेट हुआ तो इस बार ये लूप से बाहर निकल जाएगा, तो फिर इसमें इस पहला बार में इंसर्ट हुआ था क्या वन, फिर दूसरा बार में हुआ थ्री। उस तरह अगेन करते करते इसमें पहले डेटा अपडेट होगा सिक्स, जब यहाँ पे आएगा, फिर अपडेट होगा फाइव के साथ, फिर अपडेट होगा फोर के साथ, लास्ट में क्या बच जाएगा फोर, फिर यहाँ पे डेटा फोर से अपडेट हो जाएगा। बस एक जगह चेंजेस किए एंड यहाँ पे दो जगह, सर यहाँ भी नहीं चेंजेस किए, यहाँ चेंजेस किए, एक जगह एंड दो जगह, दैट्स इट। सॉरी ये वाला चीज़ तीन जगह, तीन जगह मान लो, क्या फ़र्क पड़ रहा है, ये चीज़ में हम लोग चेंजेस किए। तो लेवल ऑर्डर का कोड करके अब डायरेक्ट अगर आपको कोई बोलता कि इस चीज़ का left view पढ़ के बताओ, left view पढ़ के बताओ, तो तुम कैसे करते? तब तो भाई समझ ही नहीं आता कि इसको अप्रोच कैसे करना है। बट अब हमें इतना आइडिया लग गया कि जो लोग भी इस सीरीज़ को देख रहे होंगे ना, वो लोग इतने ज़्यादा कॉन्फिडेंट होंगे। अगर आपको level order traversal नहीं आता, प्लीज़ इस सीरीज़ में एक दो वीडियोस ऊपर जाओ, आपको ईजिली समझ में आ जाएगा। मैंने इतना अच्छा समझाया है, पच्चीस या बाईस मिनट की वीडियोज़ है, आपके अंदर इतना कॉन्फिडेंस बूस्ट कर देगी ना, आपको एकदम एक एक चीज़ समझ में आएगा level order traversal अपन कर कैसे रहा है, उसको कोड कैसे लिख रहा है। तो बस कुछ हमने सिर्फ तीन जगह उसमें चेंजेस किए, हमारा आंसर आ गया, दैट्स इट बड़ी। अब बताओ ये सवाल कितना टफ था, बट ये सवाल बहुत लोगों से नहीं होता और ये सवाल काफ़ी अच्छा है, क्योंकि डायरेक्ट जब हम पढ़ते हैं ना कि left view बताओ या Right View बताओ, वी गॉट कंफ्यूज यार कि करना कैसे है इसको। तो चलो इसको कोड कर लेते हैं क्विक। देखो कोड मैं कुछ नहीं करूँगा, मैं अगेन जैसे मैंने कॉपी मतलब कि पेन पेपर बताया, मैं इस कोड को पेस्ट करूँगा जो कि लेवल ऑर्डर का कोड है, राइट। लेवल ऑर्डर का कोड सिंपल था, बट हमें क्या चाहिए, इंटीजर चाहिए, तो अपन इस इंट को कॉपी, दैट्स इट। वेक्टर अब हमारा डेटा रिटर्न टाइप ये हो गया जो हमारा रिटर्न आंसर कर रहे हैं। डेटा भी एकदम परफेक्ट है, बट यहाँ पे वेक्टर ना करके हमने बोला इंट डेटा को जीरो कर देते हैं, जीरो से इनिशियलाइज कर दिया डेटा को। अब डेटा में पुश बैक ना करके अपन ये उसमें हर बार वैल्यू अपडेट कर दे रहे हैं। नो इसको सबमिट करते हैं, दैट्स इट। तो आपको समझ में आया कि ये रन कैसे कर रहा है। तो मैं आपको फिर क्या कहूँगा कि आप सबसे पहले क्या करो कि मैं एग्जांपल के तौर पे आपको left view का सवाल दूंगा, left view खुद से अटैम्प्ट करना एंड कमेंट करके बताना कैसे करना है। Left view में थोड़ा दिमाग लगाना कि और इसको कैसे हम लोग सोच सकते हैं, एंड देखते हैं कितने लोगों का सवाल हो जाता है। कुछ भी करो, साम दाम दंड भेद, सवाल हो जाना चाहिए। मैं लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, प्लीज़ सवाल को अटेम्प्ट करना। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ एंड प्लीज़ लाइक करना वीडियो को, कमेंट करके बताओ कैसा लगा, एंड शेयर करना यार अगर अच्छा लग रहा है playlist तो। बहुत मेहनत से वीडियो बनाता हूँ एंड आई होप जो लोग पढ़ रहे होंगे वो लोग सीख रहे होंगे। एंड अगर आपने अभी तक मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया तो प्लीज़ ज्वाइन कर लो, वहाँ काफ़ी सारे जॉब के अपडेट्स आते रहते हैं, प्लस मेरे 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 तरफ से भी काफ़ी सारे रेगुलर अपडेट आते रहते हैं। तो थैंक्स अ लॉट गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, सायोनारा।